physics के ये Colourful Notes की पीडीएफ को आप डाउनलोड कहाँ से कर सकते हो? तो ये छः पेज की formula sheet है, एब्सोल्युटली FREE PDF है। और इस FREE PDF को डाउनलोड करने के लिए आपको आना पड़ेगा jee dot crashup dot in पे। जैसे ही आप jee dot crashup dot in पे आओगे तो आपको इस तरीके का एक पेज दिखाई देगा। अब यहाँ पे ये मेरा कोर्स है, लेकिन आपको फ्री वाले कंटेंट में जाना है। तो यहाँ पे देखो ये कंटेंट लिखा हुआ है, इस कंटेंट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और इसमें ये जो पहली पीडीएफ है वही है हमारी physics की formula sheet. तो ये एग्जैक्टली वही formula sheet है जो अभी मैं आपको दिखा रहा था। ये हमारा मोबाइल फ्रेंडली वर्जन है, तो आप इसमें आसानी से मोबाइल में जूम इन जूम आउट करके देख सकते हो। इसको मोबाइल साइज़ ऑप्टिमाइज़ कर दिया है। लेकिन अगर आप इतनी बड़ी साइज़ का प्रिंट आउट निकालोगे तो उसके लिए आपको बड़ी फाइल चाहिए रहेगी, तो वो फाइल भी यहाँ पर अवेलेबल है। ये देखो लिखा हुआ है सेकंड वाले में physics formula sheet print quality, इस पर क्लिक करोगे तो आप इतने बड़े बड़े प्रिंट आउट्स बड़ी आसानी से निकाल पाओगे। लेकिन यहाँ पे सिर्फ इतने ही नोट्स नहीं है, आप एक्चुअली देखोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी पीडीएफ मिल जाएंगी, उस सारी की सारी पीडीएफ एब्सोल्युटली फ्री है। जैसे यहाँ पे जाऊँ मैं, ये है हमारा JEE Month का लेक्चर नंबर सिक्स के नोट्स। तो यहाँ पे लेक्चर नंबर सिक्स था, सिक्स में हमने स्प्रिंग्स के बारे में पढ़ा था, बहुत सारे यहाँ पे जो भी आप फॉर्मूले देख रहे हो, बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी हमने यहाँ पे सॉल्व किए थे। तो ये भी सब Colourful Notes हैं, इनको भी आप प्रिंट करा सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ प्रिंट करने के बाद ये कैसे दिखता है। तो अगेन ये हमारी formula sheet है, जिसको इस बार मैंने सिर्फ छोटे से कागज़ ए फोर में प्रिंट कराया था, तो वो कुछ ऐसे दिखता है। बहुत सारे ये Colourful Notes हैं, लेकिन आपको ये सब प्रिंट आउट्स लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप पीडीएफ से भी काम चला सकते हो। मोबाइल में तो हम पीडीएफ देख सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया jee dot crashup dot in पे जाओगे, उसके बाद आपको आ जाना है यहाँ कंटेंट पे। ओवरव्यू में मत रहना, कंटेंट में रहना। ये एक्चुअली है क्या, jee dot crashup dot in, ये JEE Month मेरा physics का कोर्स है फॉर JEE. इसमें चालीस वीडियो होने वाले हैं। तो ये पी ज़ीरो वन जो दिख रहा है ये एक्चुअली फर्स्ट वीडियो, आप इसको प्लेबैक करके भी देख सकते हो। मैं अभी इसको प्ले नहीं करूँगा। और यहाँ पर उसके ठीक नीचे ये पी ज़ीरो वन उसी सेशन के नोट्स हैं, तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा इसमें एग्जैक्टली क्या क्या हुआ था। तो हमने क्या क्या थ्योरी कवर करी है, यहाँ पे डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट है, फिर उसके कुछ एग्जांपल्स हैं, एवरेज स्पीड है और उसके बहुत सारे एग्जांपल्स हैं। आप इस तरीके से पूरा कंटेंट यहाँ पर देख सकते हो, उस वीडियो में क्या क्या चीज़ें कवर करी गई हैं, और सारे के सारे कलरफुल हैंडमेड ग्राफिक्स हैं यहाँ पर। ये सभी स्लाइड्स हैं। अच्छा, वापस आते हैं यहाँ पर। अगर आप पी ज़ीरो टू देखना चाहोगे तो उसके लिए आपको कोर्स खरीदना पड़ेगा, ये एक्चुअली लॉक है, लेकिन उसके भी नोट्स फ्री हैं। तो आप नोट्स अगर डाउनलोड करना चाहते हो तो सारी की सारी पीडीएफ मैंने एब्सोल्युटली फ्री रखी है। सारी पीडीएफ्स को आप इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हो और इसमें कलरफुल ग्राफिक्स हैं, तो आपको समझने में बहुत आसानी होगी। ये सब पीडीएफ्स मोबाइल फ्रेंडली है, चार से पाँच एम बी की है, इसे बड़ी बड़ी फाइल साइज़ नहीं है, इनको अलग से मैंने कंप्रेस किया है। और भी मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे हम पी ज़ीरो सिक्स लेट से जाते हैं इसमें, ये हमारा स्प्रिंग मास सिस्टम जो अभी मैं आपको प्रिंट आउट्स दिखा रहा था, जैसे यही वाला प्रिंट आउट।
वो पेज तो मिल नहीं रहा, लेकिन मैं आपको दूसरा पेज दिखा देता हूँ। जैसे ये हमारे पास फ्रिक्शन वाला है, तो देखो यही मैंने प्रिंट लिया हुआ था और आपको प्रिंट आउट लेने की ज़रूरत नहीं है, आप पीडीएफ से यहाँ पे ऑर्गेनाइज रहता है, पीडीएफ से काम चला सकते हो। इसी तरीके से आप यहाँ पर सारी की सारी पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हो। जो भी पीडीएफ आप देखना चाहते हो, ये सरफेस टेंशन वाली है, इसको भी आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये पीडीएफ्स एक्चुअली किस कोर्स का हिस्सा है। कोर्स का नाम है JEE Month. JEE Month क्या चीज़ है? JEE Month एक फुल सिलेबस physics का कोर्स है for IIT JEE by Vikrant Kirar. मेरा नाम vikrant kirar है, मैंने IIT Kharagpur से मैकेनिकल इंजीनियरिंग करी है। अब इस कोर्स की कुछ खास बातें वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों की physics को कम्प्लीटली कवर करेंगे इसमें हम IIT JEE के लिए। ऑलराइट, इसमें फॉर्मेट क्या रहने वाला है, इसमें आपको दो दो घंटे के वीडियोस मिलते हैं। नहीं तो मैं दस दस घंटे के वन शॉट्स भी बना सकता था, लेकिन उसको आप एक बार में देख नहीं पाओगे। तो दो घंटे के वीडियोस को आप देख सकते हो। दो घंटे के चालीस वीडियो यहाँ पर होने वाले हैं। चालीस वीडियो में कंप्लीट टॉपिक हम कवर कर लेंगे, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की पूरी physics कवर हो जाएगी। लेकिन अब चालीस वीडियोस में अगर सब चीज़ कंप्रेस करूँ तो भी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें आ जाती हैं जो ऑप्शनल है। अगर आप चाहो और प्रैक्टिस करना चाहते हो तो उन्हीं के नीचे आपको एडिशनल क्वेश्चंस वाले दस दस मिनट के दो चार वीडियोस और मिल जाएंगे। पर मोटा मोटी हमारे पास चालीस वीडियोस रहने वाले हैं दो दो घंटे के। तो क्या चालीस वीडियो में JEE मेन और एडवांस्ड दोनों की तैयारी हो सकती है? वो पॉसिबल नहीं है। तो इसमें दो चीज़ें हैं, जब भी आप कोर्स को परचेस करोगे तो आपको JEE मेन के चालीस वीडियोस मिलने वाले हैं, उसमें पूरी की पूरी थ्योरी होगी। और क्योंकि ये JEE मेन के लिए है तो एकदम बेसिक लेवल से हम स्टार्ट करेंगे। बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बिल्ड करने वाले जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी यहाँ पर इंक्लूडेड हैं, साथ में PYQs भी यहाँ पर इंक्लूडेड हैं। तो आपको अगर JEE मेन की तैयारी कर रहे हो तो इन चालीस वीडियो के अलावा आपको कोई और चीज़ को देखने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आपका JEE मेन क्लियर हो जाएगा, वैसे तो उसका वेट मत करना, आप पहले भी देख सकते हो। तो जब ये चालीस वीडियो आप देख लोगे उसके बाद आप JEE एडवांस के वीडियोस देख सकते हो। JEE एडवांस के भी चालीस ही वीडियो हैं और उनमें एडवांस लेवल के जो भी कॉन्सेप्ट्स हमें यूज़ करने होते हैं वो सब आ जाते हैं। साथ में प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस हैं और बहुत सारे PYQs यहाँ पर भी एडेड हैं। अगेन दो दो घंटे के वीडियोस का फॉर्मेट हम लेके चलने वाले हैं। तो चाहो तो आप ऐसा कर सकते हो कि काइनेमेटिक्स के JEE मेन वाले देख लिए, फिर काइनेमेटिक्स के एडवांस के देख लिए, या फिर आप सारे मेन वाले देख लो और उसके बाद सारे एडवांस वाले देख लो, जो भी आपको सूट करता है उस तरीके से आप कर सकते हो। ओवरऑल इस कोर्स में JEE Month में आपको टोटल अस्सी वीडियोस मिलने वाले हैं दो दो घंटे के। साथ में कुछ ऑप्शनल छोटे मोटे वीडियोस भी मैं बना के डाल दूंगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है वो आपको करने चाहिए जो इन एटी आवर्स में नहीं आ पाए हैं, लेकिन वो इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने उनको भी रख दिया है। लेकिन वो आपके लिए ऑप्शनल है, आपका मन कर रहा है, आपके पास टाइम है तो देखो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप क्रैश कोर्स की तरह इस कोर्स को यूज़ करना चाहते हो।
JEE की डेट आने वाली है, जैसे JEE 24 आएगा, उससे अगर डेढ़ महीने पहले हम हैं तो हम सिर्फ इन 40 वीडियोस पे ही फोकस करेंगे। उसके बाद हमारा मेंस निकल जाएगा, उसके बाद हम इन 40 वीडियोस को ही देखेंगे, इनको हम छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप ईयर लॉन्ग कोर्स की तरह इसको देख रहे हो तो आप ये करो, उसके बाद ये भी कर लो और फिर ये भी कर लो, क्योंकि आपके पास टाइम है। कंटेंट इतना ही रहने वाला है, कंटेंट चेंज नहीं होता है। E is equal to M C square. आप क्रैश कोर्स करो चाहे ईयर लॉन्ग कोर्स करो, चीज़ें वही रहती हैं, कंटेंट वही रहता है। ऑलराइट, इस कोर्स में सबसे अच्छी चीज़ आपको मिलती है कि बेस्ट रिविजन नोट्स मिलते हैं आपको। आप अभी हमने देखा था पीडीएफ थी मोबाइल में, वहाँ पर आप देख सकते हो। इसमें सिर्फ फॉर्मूले नहीं मिलते हैं, ये क्लास नोट्स हैं। जो भी स्लाइड्स आपने देखी ये सारी की सारी पीडीएफ, ये सब क्लास नोट्स हैं। तो आपको देखते ही याद आ जाएगा, अच्छा ये हमने इस तरीके से पढ़ा था, यहाँ पर ये था, और रिवाइज आप इंस्टेंटली कर पाओगे। तो वो पीडीएफ का मोबाइल में बैठे बैठे आप बड़ी आसानी से रिवाइज कर सकते हो, जो इस कोर्स की सबसे अच्छी बात मुझे लगी। और भी इसमें बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे आप यहाँ पे टाइम बचता है आपका किस तरीके से। ये वीडियोस लाइव नहीं है, इन वीडियोस के लिए कंटेंट को मैंने अच्छे से रिसर्च किया है, वीडियोस को अच्छी तरीके से प्लान किया है, स्क्रिप्टिंग हुई है और उनको एडिट किया गया है। एडिट करने का फ़ायदा ये है, पहली बात कोई एरर का स्कोप नहीं बचता है, दूसरा फालतू का टाइम वेस्ट उसमें नहीं होता है। जैसे कोई चीज़ मैं बार बार रिपीट करता जा रहा हूँ, रिपीट करता जा रहा हूँ, अरे आपका टाइम इंपॉर्टेंट है, मैं क्यों बार बार रिपीट करूँ। अगर आपको दोबारा देखना होगा तो आप रिवाइंड करके देख सकते हो, या फिर क्योंकि ये प्लान्ड है और रिकॉर्डेड है, अगर आपको कोई चीज़ आती है, आपने मोबाइल में नोट्स में ही देख लिया, अच्छा इसके बाद ये वाला क्वेश्चन आने वाला है, ये तो मैं वैसे भी समझ गया हूँ, तो आप उसको स्किप भी कर सकते हो। तो आप भी प्लान तरीके से स्टडी कर सकते हो, आपका टाइम बहुत ज़्यादा बचेगा, आपका टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरी चीज़ आप विजुअली समझते हो। physics में पहली बार ऐसा हुआ है कि पूरा का पूरा जो कोर्स है वो कलरफुल है, सारे के सारे कलरफुल handmade notes हैं। कलरफुल और हैंडमेड दोनों यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कलरफुल इसलिए क्योंकि यार टेंथ तक हम देखते हैं हमारी पूरी की पूरी एजुकेशन सिस्टम कलरफुल रहता है, उसके बाद अचानक से कलर्स गायब हो जाते हैं। तो मैं कलर्स को <laughs> मेंटेन करके रखना चाहता हूँ, मुझे पर्सनली कलर्स बहुत पसंद है। दूसरी चीज़, सारे के सारे हैंडमेड ग्राफिक्स हैं और ये सारे के सारे ग्राफिक्स मैंने खुद ने बनाए हैं, तो इसके बहुत सारे एडवांटेज होते हैं। जैसे मुझे कोई कॉन्सेप्ट समझाना है तो उसके लिए क्या ग्राफिक्स ज़रूरी है वो मैंने खुद ने बनाया और वो हाथ से बनाया है। ऐसा नहीं है मैं चाहता तो नेट से उठा करके पीपीटी में डलवा करके भी ला सकता था, लेकिन वो आप फॉलो नहीं कर पाओगे, उसको आप खुद अपने पेन से अपनी कॉपी में बना नहीं सकते। तो यहाँ पे जितने भी ग्राफिक्स हैं, मैं <laughs> चाहूँगा कि आप इंस्पायर हो उनसे और अपनी कॉपी में खुद से ड्रॉ करो। खुद से ड्रॉ करोगे तो ज़्यादा आपको कंटेंट समझ में आएगा, इसी तरीके से क्लैरिटी आती है। तो जितने अच्छे ग्राफिक्स होंगे उतने अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में फिट हो जाता है एक बार में, और एक बार कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया फिर आप कंफ्यूज नहीं होते हो। physics में अच्छे ग्राफिक्स की इंपॉर्टेंस सब जानते हैं, तो यहाँ पर मेरा फोकस उसी पे रहा है। मैंने कुछ फ़नी एलिमेंट्स भी रखे हैं, जैसे इनका कोई सेंस नहीं बन रहा है यहाँ पर ज़्यादा।
ये सिर्फ दिखने में अच्छे लग रहे हैं, लेकिन जैसे ये ग्राफिक है, ये दिखने में भी अच्छा लग रहा है और इससे हमें समझ में भी आ रहा है किस तरीके से कार जाती है। अच्छा, यहाँ पर इस तरीके से नॉर्मल लगता है, इस तरफ फ्रिक्शन, यहाँ इस तरफ फ्रिक्शन लगता है, इस तरफ एमजी लगता है। सारे के सारे स्कीमेटिक डायग्राम्स भी आपको यहाँ पे कलरफुल मिलते हैं। आप JEE 2024 के लिए अगर तैयारी कर रहे हो या JEE 2025 के लिए आप तैयारी कर रहे हो तो दोनों ही केसेस में ये वीडियो आपकी हेल्प कर सकता है। इस वीडियो में अलग-अलग वैलिडिटीज़ हैं इस कोर्स में। एक वैलिडिटी है 18 मंथ्स की, अगर आप 24 के लिए एम कर रहे हो तो आप 18 मंथ्स की वैलिडिटी ले सकते हो। अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हो तो आप 30 मंथ्स की वैलिडिटी ले सकते हो। और अगर आप अभी नहीं खरीदना चाहते हो, मान लो आज से 3 महीने बाद, 4 महीने बाद ये कोर्स खरीदना चाहोगे फॉर JEE 2024, तो इसमें एक एक्स्ट्रा हमने 6 मंथ्स की वैलिडिटी भी रखी हुई है, तो वो भी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो आपको जो भी सूट करता है वो ड्यूरेशन की आप वैलिडिटी ले सकते हो। प्राइस में कोई ख़ास अंतर है नहीं, सभी में पूरा कंटेंट मिलने वाला है। ऑलराइट, अब आप बोलोगे कंटेंट है कैसा, तो क्या आप सैंपल देखना चाहोगे? और कुछ छुपाने के लिए मेरे पास है नहीं, तो इसीलिए मैंने हर एक वीडियो का एक पार्ट यूट्यूब पर फ्री में रखा हुआ है। यूट्यूब पे आपको सर्च करना है crashup, crashup में जाओगे तो वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में आते ही आपको JEE की प्लेलिस्ट दिखेगी। एक ये प्लेलिस्ट है जिसमें सारे के सारे JEE Month के वीडियोस के इनिशियल 40 मिनट्स हर वीडियो के यहाँ पर हैं। 2 घंटे में से 40 मिनट्स तो फ्री में डले हुए हैं। साथ में इसमें कोर्स में जितने भी मुझे लगता है हाई यील्ड टॉपिक्स हैं, जैसे छोटे-छोटे टॉपिक्स में उसको ब्रेक कर दिया, जैसे सिंपल पेंडुलम को अगर हम एक्सेलरेटेड व्हीकल में रखते हैं तो उसका टाइम पीरियड किस तरीके से चेंज होता है, या फिर थर्मल एक्सपेंशन अपने आप में एक छोटा टॉपिक है, उसके 2-4 PYQs को क्लब करके डाल दिया है, तो एक एक टॉपिक बन जाता है जिसको आप 10 से 15 मिनट में देख सकते हो। उसके प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन भी हम कर लेते हैं। इनको हमने छोटे-छोटे वीडियोस बनाए। देखो अभी 107 वीडियोस इस वक्त पब्लिक है, जब आप ये <laughs> जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब, जब आप देख रहे होगे हो सकता है वहाँ पर 200 वीडियोस हो जाएँ। तो ओवरऑल मैं बोल सकता हूँ JEE Month कोर्स का 50% तो हमें वैसे ही फ्री कर दिया, 50 तो नहीं 40%, और एडिशनल 30% यहाँ पर आपको मिल जाता है। Almost 70% of the course is actually free. आप चाहो तो उसको देख सकते हो उसकी क्या क्वालिटी है। नोट्स आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। कहाँ से डाउनलोड करने हैं? J E dot crashup dot in से। नोट्स को आप देख सकते हो कि क्या-क्या कवर किया गया है, क्या 40 दिन में कोर्स कवर हो भी सकता है या नहीं। तो आप नोट्स चेक कर लो, आपको पता चल जाएगा सारे कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर कवर किए गए हैं। और आ जाओ। लेकिन ये जो हमारी formula sheet है ये एब्सोल्युटली फ्री है, इसको ज़रूर आप डाउनलोड करो, पीडीएफ प्रिंट आउट लो और अपने घर में चिपका लो, क्योंकि इसमें सारे के सारे फॉर्मूले हैं। और इस तरीके से सारे फॉर्मूले, अब इसको भी पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना, इनको आप चिपका लोगे और देखते रहोगे तो याद रहेगा और जल्दी जल्दी आप चीज़ों को रिवाइज़ कर पाओगे। और हम मिलेंगे अब JEE Month में। लेकिन JEE Month कोर्स परचेज कैसे करोगे, तो उसके लिए देखो आपको आना है J E dot crashup dot in पर, और लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मैंने उसका दे दिया। वहाँ पर आप अगेन इसी पेज पे आ जाओगे जहाँ से हमने FREE PDFs डाउनलोड करी थी। पीडीएफ सारी की सारी फ्री है आपको देखने के लिए कि क्या क्या कंटेंट कवर किया गया है। यहाँ पर कोर्स का डिस्क्रिप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पे देखो एक चीज़ दिख रही है कि वैलिडिटी सिक्स मंथ लिखी हुई है, लेकिन आप चाहो तो एटीन मंथ्स और थर्टी मंथ्स की भी वैलिडिटी ले सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, download app to purchase a different course validity यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके लिए आपको ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा और आप खरीद सकते हो। वैसे इस कोर्स को आप ऐप के बिना वेब वर्जन में भी देख सकते हो, लैपटॉप के थ्रू भी आप इस कोर्स को देख सकते हो। अच्छा, यहाँ ऊपर हमें डाउनलोड ऐप दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक करोगे अगर आप एंड्रॉयड में हो तो सीधे सीधे crashup की ऐप डाउनलोड हो जाएगी। लेकिन अगर आप आईफोन में हो, आईओएस में हो, तो डाउनलोड ऐप पे क्लिक करने पे इस तरीके से आपको माई इंस्टीट्यूट नाम की ऐप दिखाई देगी। उसको आप डाउनलोड कर लेना और इसको ओपन करना। जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करोगे, अभी ये crashup की ऐप नहीं है, देखो यहाँ पे माई इंस्टीट्यूट दिख रहा है, यहाँ पे लोगो भी कोई और है, लेकिन यहाँ पे आपको एक ऑर्गेनाइजेशन कोड लिखना पड़ता है। ऑर्गेनाइजेशन कोड क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो कोड है P Z G L O. क्या है code? P Z G L O. Description में लिख दूंगा उसको भी। एक बार कोड लिखने के बाद आप वेरीफाई करोगे तो हमारा लोगो भी यहाँ पर आ जाएगा। और देखो इस तरीके से अब यहाँ पर crashup का लोगो आ चुका है। अब आपको अपना मोबाइल नंबर या फिर ट्रू कॉलर जिस भी तरीके से लॉगिन करना है आप लॉगिन कर सकते हो। उसके बाद आप कोर्स ले सकते हो और अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हो। कोर्स वेबसाइट पर भी दिख-, देख सकते हैं, मोबाइल ऐप में भी देख सकते हैं, लैपटॉप पे भी देख सकते हैं, कोई इशू नहीं होगा। और इतने सारे Colourful Notes की पीडीएफ वहाँ पर फ्री है, बहुत सारा कंटेंट उसमें से काट काट करके यूट्यूब पर फ्री है। चेक करो कंटेंट और अपनी पढ़ाई स्टार्ट करो। Colourful Notes के साथ पढ़ने के लिए आ जाओ JEE Month पर। मेरी कोशिश रहती है कि मैं इतने सिंपल डायग्राम्स आपके लिए बना पाऊँ ताकि विजुअलाइजेशन आपको एक बार में हो जाए, physics आपको तुरंत समझ में आने लगे, आपको लगे हाँ यार ऑब्वियसली चीज़ें ऐसे ही तो होनी चाहिए। सारे के सारे अच्छे डायग्राम देखोगे तो अच्छे से आपको कॉन्सेप्ट एक बार में क्लियर हो जाएंगे, कन्फ्यूजन का कोई स्कोप नहीं बचेगा, काफ़ी अच्छे मार्क्स आप स्कोर कर पाओगे, आपका जो गोल है आईआईटी, किसी भी आईआईटी में आप जा पाओगे। तो आर्ट और पढ़ाई को मिक्स करते हैं, आते हैं jee dot crashup dot in पे।